Hello friends, welcome to ICD classes. Friends, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं तुगलक वंश से related top 20 most important questions. ये सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ है, इसलिए जितने भी आने वाले एग्जाम हैं वो सारे एग्जाम के लिए ये क्वेश्चंस बेहद ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आपको हर एक क्वेश्चंस के नीचे यहाँ पे मिल जाएगा कि ये क्वेश्चंस कौन सा एग्जाम में पूछा हुआ है। तो चलिए देखिए, हम आपको पहले दो वीडियो बता चुके हैं delhi sultanate से, ठीक है। फर्स्ट जो वीडियो था उसमें 1206 में स्टार्ट हुआ था delhi sultanate. इसका संस्थापक कौन था? qutubuddin aibak. इसका शासनकाल कब से कब तक चला था? 1206 से लेकर के 1290 ईस्वी तक। उसके बाद कौन सा वंश आता है? khilji vansh. khilji vansh का शासनकाल कब से कब तक रहता है? 1290 से लेकर के 1320 तक। उसका संस्थापक कौन था? जलालुद्दीन खिलजी। तो यहाँ तक हो गया था। अब हम लोग उसके आगे पढ़ने वाले हैं तुगलक वंश। तुगलक वंश का स्थापना कब होगा? तो जहाँ पे इंड होगा khilji vansh, कहाँ पे एंड होता है? 1320 ईस्वी में। तो 1320 से लेकर के कहाँ तक चलेगा ये? 1414 तक। कहीं कहीं आपको 1413 भी लिखा हुआ मिलेगा, तो उतना कंफ्यूजन नहीं होना है, 1414 या 1413 माइंड में रखें। तो देखिए, एक्चुअल में जितने दिन शासक हुआ, मीन्स delhi sultanate के तहत जितना वंश शासक किया, उसमें से सबसे जो लंबे दिनों तक शासन करने का श्रेय जाता है वो किसको जाता है? तुगलक वंश को जाता है, ठीक है, तुगलक वंश को। तो यहाँ पे आपको तुगलक वंश का संस्थापक कौन था ये हम लोग देख लेते हैं। तुगलक वंश का जो संस्थापक था वो कौन था? गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक, उसका ओरिजिनल जो नाम था वो क्या था? गाजी मलिक था, ठीक है, उसका वास्तविक नाम गाजी मलिक था। चलिए, इतना हम लोग डिस्कस कर लिए। अब हम लोग क्वेश्चंस पे आते हैं। आज का जो ये क्वेश्चन है फर्स्ट, कि यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? एक यात्री था इब्न बतूता, वो कहाँ से आया था, मीन्स कौन सा प्लेस से आया था? तो कहाँ से आया था? मोरक्को से। मोरक्को से आया था। मोरक्को कहाँ पे पड़ता है? ये अफ्रीका में पड़ता है, ठीक है। ये जब भारत आया था तो उस समय दिल्ली का जो सुल्तान था वो कौन था? तो दिल्ली का जो सुल्तान था वो मोहम्मद बिन तुगलक था। कब आया था? 1313 ईस्वी में आया था। उसके बाद जो दिल्ली का जो सुल्तान था उन्होंने इसका बहुत भरपूर स्वागत किया। स्वागत करने के बाद उसको उसको एक पद दे दिया। कौन सा पद दिया था दिल्ली में? प्रधान काजी उसको नियुक्त किया था, ठीक है। और कुछ समय बाद 1342 ईस्वी में उसको जो सुल्तान था वो अपना राजदूत बनाया था, कहाँ का? चीन का, ठीक है। सुल्तान का राजदूत के रूप में वो चीन पे कार्य कर रहा था। और इन्होंने एक बुक लिखा था, किसने? इब्न बतूता ने। कौन सा बुक लिखा था? रहेला। क्या? रहेला। ये जो बुक था उसमें इन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक का जो शासन व्यवस्था था उसके बारे में पूरा डिटेल से डिस्कस किया हुआ था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हम लोग कर लिए। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो किसके शासनकाल में आया था? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। कब आया था? 1333 ईस्वी में ये आया था, ठीक है। 1333 ईस्वी में आया था। अभी हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर लिए हैं। चलिए हम लोग एक बार और थोड़ा सा देख लेते हैं। ये 1313 ईस्वी में आया था। इसका भरपूर स्वागत किया गया था मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा और ये अपना राजदूत भी नियुक्त किया था कहाँ का? चीन में। और इन्होंने एक बुक भी लिखा था इब्न बतूता ने, ठीक है। कौन सा बुक था, उसका नाम क्या था? नाम था रहीला। उसमें इन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में अच्छे से डिस्कस किया हुआ था। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिल्ली के किस शासक ने खैरात विभाग, सरकारी अस्पताल व रोजगार दफ्तर बनवाया था? किसने बनवाया था? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक इनका नाम है। कहीं कहीं आपको फिरोज तुगलक भी लिखा हुआ मिल जाएगा। देखिए हुआ क्या, फिरोज शाह तुगलक जो था वो मोहम्मद बिन तुगलक के बाद का सुल्तान था। ये जो था ये पूरा इस, इनको जो बोला जाता है कि ये हिंदू विरोधी थे, ब्राह्मण और हिंदू का विरोधी के नाम से ये प्रसिद्ध थे। ऐसा था क्यों? देखिए ये जो अपने शासनकाल में कुछ जो रूल रेगुलेशन जो लाते थे, जो नीतियां बना करके लाते थे, उसमें इन्होंने मीन्स उसमें हिंदू विरोधी झलकता था, ठीक है। और इन्होंने क्या किया था, एक ब्राह्मण पर जजिया कर भी लगा दिया था, ठीक है। निम्न में से किस दिल्ली सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया? विरोधों का मिश्रण किसे बताया गया था? मोहम्मद बिन तुगलक को बताया गया था, मोहम्मद बिन तुगलक। चलिए देखिए, एक्चुअल में ये जो मोहम्मद बिन तुगलक थे, इतिहासकारों ने तो इनको विरोधों का मिश्रण बताया था। ऐसा क्यों बताया था? देखिए एक्चुअल में हुआ क्या, उनका जो नीतियां था वो सारा सिद्धांत पे आधारित होता था। मीन्स वो केवल जो प्रिंसिपल होता है उसमें वो विश्वास करता था, वो प्रेजेंट टाइम पे क्या चल रहा है वो उस पर वो ज़्यादा फोकस नहीं करता था। मीन्स वो फ्यूचर को लेकर के ज़्यादा चलता था। बट प्रेजेंट टाइम पे जो प्रेजेंट टाइम पे अगर किसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करता है करना है तो उस समय की स्थिति के अकॉर्डिंग आपको रूल रेवोल्यूशन लाना होगा, ना कि आपको फ्यूचर के अकॉर्डिंग रूल रेवोल्यूशन लाना होगा। तो ये सब था। प्लस में वो जो ज्ञानी थे, ऐसा नहीं कि वो ज्ञानी नहीं थे, उनके पास बहुत ही दिमाग था, बट वो उस सिद्धांत के थ्रू ही सारा नीतियां लगाते थे। इन्हीं इसी के कारण वो जितने भी नीति लाते थे वो सारा असफल होता था। जैसे एग्जाम्पल है कि वो अपना राजधानी को क्या किया था, हस्तांतरित किया था। कहाँ से? दिल्ली से देवगिरी, देवगिरी या दौलताबाद दोनों सेम ही है। तो इसमें क्या हुआ था, एक ये एग्जाम्पल है जो कि पूरी तरह से असफल रहा था। दूसरे उन्होंने क्या किया था, दोआब में कर का वृद्धि कर दिया था। कर मीन्स टैक्स, यहाँ पे दोआब टर्म आया है। इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है वैसा स्थान, वैसा प्लेस जो दो नदी के बीच का स्थान हो, तो उन उसको दोआब कहते हैं। उसमें इन्होंने क्या किया था, वहां जो टैक्स था उसको बढ़ा दिया था। प्लस इन्होंने क्या किया था, एक सांकेतिक मुद्रा, सांकेतिक मुद्रा जो अभी हम लोग चलाते हैं, जैसे हम लोग नोट चलाते हैं ना बीस, पचास, दो हजार, पाँच सौ, तो ये क्या है, एक सांकेतिक मुद्रा, एक्चुअल में उसका वैल्यू नहीं है, ठीक है। जैसे अगर वो नोट जो है वो अगर बंद हो जाता है, जैसे जो डिमोने डिमोनेटाइजेशन हुआ था, उसमें जब तक उसका वैल्यू है तो है, लेकिन अगर वो वैल्यू अगर कम खत्म कर दिया गवर्नमेंट के थ्रू तो फिर उसका कोई वैल्यू नहीं रहता है, उसको हम लोग सांकेतिक मुद्रा बोलते हैं। तो इन्होंने वो सांकेतिक मुद्रा चलाए जो भी पूरी तरह से असफल रहा। तो ये सब जो ये नीतियां लाते थे ये सारा असफल होता था, क्योंकि ये प्रिंसिपल पे चलते थे, प्रेजेंट टाइम को नहीं देख करके चलते थे, इसी कारण से। चलिए तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन से तुगलक वंश का संस्थापक कौन है। हम लोग फर्स्ट में ही डिस्कस किए थे तुगलक वंश का संस्थापक कौन है, गयासुद्दीन तुगलक। कब किया था ये, तो तेरह सौ बीस ईस्वी में किया था, तेरह सौ बीस ईस्वी में। इसका वास्तविक नाम क्या है, वास्तविक नाम क्या है इसका, गाजी मलिक। गाजी मलिक इनका वास्तविक नाम है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिया? बेरोजगारों को रोजगार दिया, ऑप्शन ये सही हो जाएगा, फिरोज तुगलक। आपको फिरोज शाह तुगलक भी लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। बेरोजगारों को रोजगार दिया था। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुगलक नामा के रचनाकार कौन है? तुगलक नामा के रचनाकार कौन है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सी, अमीर खुसरो। इन्होंने तुगलक नामा का रचना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, delhi sultanate के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तुगलक राजवंश का बात हो रहा है, कौन था? महमूद तुगलक। महमूद तुगलक, इसका पूरा नाम क्या है? नसीरुद्दीन महमूद तुगलक। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया? किसने किया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने, जो क्या रहा था? पूरी तरह से असफल रहा था। ये जो ये स्थानांतरित किया था पूरी तरह से असफल रहा था। चलिए हम लोग देखते हैं कि देखिए एक्चुअल में क्या हुआ था। मोहम्मद बिन तुगलक कुछ नीति बनाया था, उस नीति के तहत वो सबसे फर्स्ट उसका नीति था कि दिल्ली मीन्स राजधानी को दिल्ली से कहाँ स्थानांतरित करना है, दौलताबाद। ठीक है, दौलताबाद है कहाँ पे? औरंगाबाद में है। जब ये ट्रांसफर किया उसके बाद इसका ये पूरी तरह से असफल रहा। फिर इन्होंने क्या किया, वापस ले आया राजधानी को फिर से कहाँ पे, दिल्ली में ही वापस ले आया। आपको पहले ही बताए थे कि ये सारा चीज सैद्धांतिक पे चलता था, तो प्रिंसिपल पे केवल चलता था, इसलिए ऐसा हुआ इसके साथ, तो ये पूरी तरह से असफल रहा था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली का वह सुल्तान जिसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया। ब्राह्मणों पर जजिया कर किसने लगा दिया था? फिरोज तुगलक ने। आपको बताए थे फिरोज तुगलक किसके नाम से फेमस था? ब्राह्मण और हिंदू विरोधी के नाम से ये प्रसिद्ध था, फिरोज शाह तुगलक। ये क्वेश्चन ssc सीजीएल 2013-14 में पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन तुगलक एक असफल शासक था। असफल, असफल शासक था, ऐसा क्यों बोला जाता है? देखिए अभी हम लोग डिस्कस ही कर रहे हैं कि वो केवल सिद्धांत पे चलता था, तो उसका जो सबसे बड़ा असफलता जो दिखा वो राजधानी स्थानांतरित को लेकर के दिखा। जो राजधानी को ट्रांसफर किया था ना दौलताबाद, वो सबसे ज्यादा वो इफेक्ट किया, इसीलिए उसको क्या बोला जाता है, असफल शासक बोला जाता है। ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह दिल्ली सुल्तान जो भारत में नहरों के बड़े जाल, मतलब बहुत सारा नहर बनवाया था, निर्माण करवाया था, के लिए प्रसिद्ध था, तो कौन शासक था वो? ऑप्शन सी सही हो जाएगा, फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से सुल्तान बनने से पूर्व किसका नाम जोना खां था? जोना खां किसका नाम था? ऑप्शन सी मोहम्मद बिन तुगलक का ही पूर्व में नाम क्या था? जोना खां। जब वो सुल्तान बना तो फिर क्या किया, मोहम्मद बिन तुगलक अपना नाम कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफ क्या था? मीन्स वो क्या था एक, तो वह क्या था, एक अस्पताल था, ठीक है, एक अस्पताल था। इन्होंने कुछ अच्छा भी काम किया था, तो एक अस्पताल बनवाया था ताकि सारा का इलाज हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित किया था? ठीक है, कहाँ स्थानांतरित किया था? ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा आपका बी, देवगिरी। देवगिरी जो है वो दौलताबाद और देवगिरी एक ही नाम है, ठीक है। आपको कहीं कहीं दौलताबाद लिखा हुआ मिलेगा, कहीं कहीं देवगिरी, तो कंफ्यूजन नहीं होना है। ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है ssc सीजीएल 2013 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने तेरह सौ उनतीस से तेरह सौ तीस ईस्वी के बीच तांबे के सिक्के को रूप में चलाया? कौन था वो? मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक था। देखिए, इन्होंने तांबा का सिक्का चलाया था। किस सिक्के को रिप्लेस करके? चांदी और सोने का जो सिक्का था उसको हटा करके इन्होंने चांदी का, क्या तांबे का सिक्का चलाया। बट एक्चुअल में हुआ क्या, वहां पे जितने पहले तो उतना टेक्नोलॉजी नहीं था, सब कोई टकसाल में ही, टकसाल होता है जिसमें सिक्का बनाया जाता है, तो सबने क्या किया, अपने अपने घर में एक टकसाल बना लिया और उसी में उन्होंने तांबे का सिक्का बनाना स्टार्ट कर दिया। अगर सबको घर ही में तांबे का सिक्का बनाना शुरू कर देगा तो फिर उसका वैल्यू तो रहा नहीं, तो ये भी पूरी तरह से असफल रहा था, ठीक है। और इन्होंने ये कहाँ से मीन्स कहाँ से उनको प्रेरणा मिला कि हम लोग तांबे का सिक्का चलाएं, तो ये चीन का एक शासक था कुबलई खां, उसी से इन्होंने प्रेरणा लेकर के तांबे का सिक्का को प्रचलन में लाया था, बट वो पूरी तरह से असफल रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्न में से तुगलक वंश के किस सुल्तान ने चांदी के जगह तांबे, अभी हम लोग जस्ट डिस्कस किए हैं, किसने किया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने। चांदी और सोने दोनों सिक्के को रिमूव करके इन्होंने तांबे के सिक्के को प्रचलन में लाया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा फतुहात ए फिरोज शाही, फतुहात ए फिरोज शाही वर्ड ही है इसमें क्या चाहिए, फिरोज, तो किसने लिखा होगा? फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? किसके शासनकाल में किया था? ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा नसीरुद्दीन महमूद तुगलक। कहीं कहीं आपको महमूद तुगलक भी लिखा हुआ मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये हम लोग पूरा ट्वेंटी क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए। अब नेक्स्ट क्लास इससे आगे कंटिन्यू करने वाले हैं, इसका जो नेक्स्ट शासक होने वाला है वो भी वीडियो आपको बहुत जल्द मिलने वाला है। और एक इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन कि ये जो मई मंथ का जो करंट अफेयर है वो आपको बहुत जल्द मिल जाएगा, उसमें 200 क्वेश्चंस होगा, ठीक है। ये 200 क्वेश्चंस आपको केवल मीन्स ये एक मेरा सुपर फास्ट रिवीजन सीरीज चलता है, उसके तहत आपको 200 क्वेश्चंस को केवल 20 मिनट में रिवीजन करवाया जाएगा। तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें, बहुत ही अच्छा वीडियो बनता है, ठीक है। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि नेक्स्ट मेरे आने वाला वीडियो आप देख सके सबसे पहले। Thank you for watching this video, take care and bye bye.